कि निवश्कान में हूँ धंश्री के क्या नियूस में आपका स्वागति बढ़ते हैं खबरों के और नग्य निकाज चुनाव को लेकर मधिप्रदेश के बीजुपी के दिगच नीतावडी मैदान संभाल लिया है भोपाल से महापौर पत्की उम्मिदवार मालती राय के समर्थन में शुक्रवार को मुख्यमुत्री शिवराज सिंग चौहान और प्रदेशा ध्यक्ष वीडी शर्वा ने मोच्चा संभाल लिया नमंकन पत्र भरने से पहले बीजुपी ने भोपाल के पुराने शहर में जनसभा का आयोजन किया इस दोरान सियम शिवराज ने कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा नगरे निकाच चनाओ में जीत हासिल करने के लिए बीजुपी नी शुक्रिवार से अपना अभ्यान शुरू कर दिया भोपाल महापूर उम्मीदवाव मालती राय के साथ सियम शिवराज और वीडी शर्मानी जनसभा का आयोजन किया इसते पहले सियम शिवराज शुववीदी शर्मानी मालती राय के साथ भोपाल के भवानी चौकेस्तित कर्फियू वाली मातावंदिर में पूजार चुना की नामंकन पत्र भरने से पहले भोपाल से बीजुपी उम्मीदवार मालती राय के समर्थन में सभा में सियम शिवराज ने कॉंग्रेस पर जम करने साना साधा सियम ने कहा है कि कॉंग्रेस को महापौर के लिए प्रत्याशी नहीं मिला वही घिसे पिटे ले आए सियम शिवराज ने कॉंग्रेस नेताओं से पूछा कि इतने सालों में कोई नेता क्यों तयार नहीं कर पाए उन्होंने कहा है कि कॉंग्रेस कारेकरताओं की इससे जदा और बेज़ज़ती नहीं हो सकती कमलनात्न पुराने चहरों को उतार कर अपने कारेकरताओं की बेज़ज़ती की है कॉंग्रेस के पास चहरे ही नहीं बचए सियम ने कहा कि कॉंग्रेस को विधायक और विधाया का पतनी को चुनाओ मदान में उतारना पड़ रहा है क्योंकि उनके पास को योड़ चहरा नहीं है ये पार्टी इतने सालों में उम्मिदवार तयार नहीं कर पाई जुन्हें जन्ता नकाट चुकी है उन्हें फिर से चुनाओं में उतार दिया है सियम शुराज ने कहा है कि भाजपा कारेकरताओं की पार्टी है यहां सभी गो आउपसर मिलता है पुड़ी भंडार वाले की नभ्यवईसा में पुड़ी खाखा के कई दिनों तक पेठ हमने भी भड़ा है भोपाल की हरगली मैंने देखी कांग्रेश ने भुपाल को इस कस्वा बना कर रखा था कि बतार जौब कांग्रेश ने भोपाल का दिकास किया था क्या जोर से बताना है वह बंकताधार है कि अब भी पांग्रेश प्रच नहीं छोड़ रहा हुग और फिर बंकताधार करेगा मतволद्र exhibitions ile भौपाल का किये तबाह और बर्बाद किया भौपाल लेकिन भौपाल को सुन्दर सेहर बनाया तो भारती जनता पालिटी की सरकार ने बनाया भारती जनता पालिटी के नगर निगम ने बनाया बोलो सही बात है कि नहीं आज भौपाल के अगर अगर सेतु देख लीजिए रा कुछ नहीं बनवाया रोते ही रहते दिगी भी कहते थे पैसे ही नहीं है पैसे ही नहीं है और आज मामा करा है पैसे की मेरे पास कोई कमी नहीं है कोई कभी नहीं अभी जो काम जो सैंंचाइलनवाइक की टीम हमारी वो पूरी बदाएंगी अवह बहुber पाल में पार्क फ्राइववर वर बहुबर भोबाल की ओवर डिज़ बहुब ऑर कि मनस्थाजर करन leaking भूबल में में नर्मदा मैं या के पीरे का पानी अगर कोई लेकर आये तो बताओ कांग्रेस कभी पानी तेया कांग्रेस ने टीका निथ है कि आप कि अज़्ञाट हो और बार्ति-जन्ता-पार्टी टीर ची आज में घर्ब के साथ कहता हूं हमारी फालीटी सबसे अलग पारिटी है अ सब से हज पहर हमें गर्व बिसिवार हां हमारे नका नरंडर मोदी जी करton लड़्डा जी अमिजी पर प्रदेश अंदेशी जी पर हमने देखो गाइडलाइन बनाई ये भुपाल वालों साधरन बात नहीं है और तैकिया एक ब्यक्ति एक पट एक पट पर एक ही ब्यक्ति रहेगा बताव सही है कि नहीं सब अपने घर में धर लो ये भारती जंता पा ज्यादा उमर हो गई हो तो कहेंगे पालिटी की सेवा करो ये भी ठीक है कि नहीं है अरी जोर से भोलो ठीक है कि नहीं है गाइडलाई नहीं बनाई हमने अभी अपनी उमर कम है इमांदारी से जिन पर हाथ रख का बताओ ऐसा होना चाहिए कि नहीं और गर्व करते हैं इसलिए हम भारती जंता पाईटी एक जमीन से जुड़ी बेटी पाईटी की बरसों से सेवा करने वाली आज गर्व है ये माल पर तिराय भारती जंता पायटी की उमिद्वार मतलब हमारा विलों है कि नहीं नें हम सब इसम्ध वारुक्र है निम्हें अर भाईयो बदा लगॉन यह वी कौण से देख लो का माएगी भार्ती जंतर स्पांटी रापती का मेरों कि देगो गरीब हैं और भाई आट तुमसे भी कहना चाहिद' एक विकास की बाद gearory बकल्यांट जंता कि कल्यांट की बाद अब नर्यंद्र मौदी जी गरीब करल लिए रासन देते की नहीं अर जोर से बताओ देते की नहीं और मामा भी मुख्मंत्रिया निपूना योजना के अंतरगत गरीबों को रासन बाठता आ की नहीं कांग्रेश ने कभी गरीब को रोटी दी जोर तो बोलो रासन दिया बाते करने वालो खुद का पेट भरलो गरीब का पेट भरने की चिंदा की चाहत हो रहे और ले कोई भी गरीब कल्यान की चीज देख लीजे चाहे वो रासन हो और चाहिवों मकानों आज का रहा हूं भौपाल के गरीप पहनों और भाईयों एक होजनाती हमारी मल्टी बना के मकान देने के गरीबों को बीजबी प्रदेशाद्यश वीडी शर्मा ने कॉंग्रेस के वरिष्ट नेदा कमलनाथ पर निचाना साथते हुए कहा कि कॉंग्रेस नेदा भाजपा कारिकरताओं की ताकत को समझ चुके है अब तो कमलनाद भी मान चुके है कि कॉंग्रेस के कारिकरताओं को बीजबी के कारिकरताओं से सीखना चाहिए वीडी शर्वा ने कहा कि कॉंग्रेस का अब कही कोई वजूद नहीं है ये पार्टी अब हर जगा अंतिमसा से गिन रही है हमारे लिए एक बड़े आज गोरव और गर्व का दिन है क्योंकि हम कहते हैं कि भार्टी जनतापार्टी कारिकरताओं का दर है मैं जब लोकसभा का चुनाव लड़ रहा था तो मुझे खजराओ जब भेज दिया गया तो हमारे मीडिया के मित्रो ने बोजे पूछा कि भीड़ी सरमा जी खजराओ आप आगए हैं बारा दिन बचे हैं आप चुनाव कैसे जीते हैंगे तो मैंने उस दिन कहा था कै मित्रो ये भार्ती जनतापार्टी है भार्ती जनतापार्टी में प्रत्यासी तो नाम मात्र का होता है भारती जन्ता पार्टी का भूत भूत का एक एक कारिकरता चलाव रहता है और मैंने उस दिन कहा था कि भारती जन्ता पार्टी का भूत का एक एक कारिकरता लोग सभा का प्रत्यासी है तो मित्रो आज स्भामे कहिना चाहता हूं कि भोपाण का बैठा होई नेड़त और यह बैड़े वए जो कारकरता और जो कारकरता भूतों पर काम कर रहे है वो सभी कारकरता के वन seventeen Ōई भारति जनका पार्टी का एकक कारकरता भूपाल का महापौर का प्रत्यासी है और इसलिए मित्रों में आज इस बतर पर एक बात का और उल्ले करना चाहता हूँ कॉंग्रेस के अध्यक्ष और पूर्वंबुक्ष मंदरी कमलना जी ने कहा है कि हमें चिंता अगर किसी की है बारती जन्ता पार्टी के तो महिकया सबसे बड़ा ताकत तो मिमांती ताकत अध्यकष और आपक के उद्रbag लिए पर्चारवन की और बातों की नियां करने की जरूत है ये चूट बोलेंगे चल कपट करेंगे कोच उनकोच ऐसा करेंगे आपको कुमरा कैसे किया जाए लोगों को इसलिए मित्रो आज इस सबसर पर मा के दरबार में आज हम इसका आगाज कर रहे हैं नामांकन दाखेल करने की बाद बीज़ेपी प्रत्याशी मातिराय ने कहा कि शिर्ष नेजो भरोसा जताया है उस पर खरे उतरना उनकी पहली प्रात्मिकता होगी मैं धन्यवाद करती हूँ कि मुझ जैसी जमीनी और सामानी से कारी करता को भुपाल की महापो और पत की प्रत्याशी बनाया इसके लिए मैं आप सभी का हिर्दय से धन्यवाद करती हूँ और यहां बैठे हुए जन्समुदाय का भी मैं हिर्दय से धन्यवाद करती हूँ कि आप सभी ने यहां आकर मुझे ये अवसर दिया कि मैं सारवजनित रूप से मंच असी सभी नेताओं का धन्यवाद कर सबूए भूपाल के कौने कौने से आए हुए हमारे भारती जन्ता प मंच पर बैठे हुए हैं मैं अपनी बाड़ी को पड़े संशित में कहूंगी कि आप सबने मंच असीन सभी नेताओं ने यहां के कार्यकरता बंदों ने जो मुझे पर विश्वास किया है और घोपाल की बागदोर समाले का जो आवसर मुझे दिया है उस पर मैं आप सभी क सम्मान रखते हुए फूरे पास साल तक आपकी सेवा करूंगी मैं मानिये यहां जंता को विश्वास दिलाती हूं कि हमारे देश के परदान मंत्री जी का जो सपना है आधर्णिय मोदी जी का जो सपना है कि भाव भारत सौनिंग भारत बने हमारे मद्वर्देश के मुखे आप सभी के माध्यम से संकल्ब लेती हूं और आप सभी को ये विश्वास दिलाती हूं कि जिस दिल भुपाल में आप मुझे उस अवसर्वक को देंगे कि माहापौर के रुपने मुझे भुपाल नगर निगम में पहुचाएंगे तो मैं इस मंच पर खड़े ओकर बरिस्ट रेतक्त्व के सामने ये संकल्ब लेती हूं कि भुपाल की माहापौर मालती रहे नहीं यहां बैठा हर एक कारेकरता रहेगा यहां पर हर एक कारेकरता का जो कारेल है वो भुपाल नगर निगम का माहापौर का कारेल रहेगा आप सबी को मैं संकल्ब देती हूँ कि जिस दिन मुझे या हुसर आप सबी के माध्यम से मिलेगा घोपाल को भ्रस्टाचार मुक्त नगर निगम बनाने का मैं पूरा तरह से प्रत्न करूँगी और आप सबी के मान सम्मान को मैं आगे बढ़ाऊंगी मैं प्रदेश निरततु का यहां बाठी हुई जनता का जो विश्वास आप सबने मुझे पर जगाया है मैं पूरे पास साल कर आपकी सेवा करूँगी मगर उससे पहले मैं आप सब से जोली फैला कर अपील करती हूँ कि छे तारीक तर आप सब को देरे साथ में संकल लेना है कि आप छे तारीक तर प्रयास करेंगे महनत करेंगे और छे जुलाई के बाद में यह आपकी बहन आपकी बेटी आप संकल लेना है कि आप छे तारीक प्रयास करेंगे मेहनत करेंगे और 6 जुलाई के बाद में ये आपकी बेहन आपकी बेटी आपकी बीबी आप सभी के विश्वास पर खरे उतरने के लिए 24 घंटे आपकी मेहनत के लिए खड़ी रहेगी और गिसी विश्वास से साथ मैं अपनी बाड़ी को ग्राम दूँ उसे पहले एक और बात बताना चाहती हूँ कि भोपाल हमारा ताल तरहियों की नगरी का भोपाल है हर्याली इह पर है इसी तारतम में भोपाल को सौंधरी करण के रूपे लेकर जो स्वास अभ्यान चलता है उसमें भोपाल को नंबर बन बनाने का भी मैं आप चबी के सहयोग से यहाँ पर बैठे हुए जन्प्रतिनिदियों के सहयोग से भुपाल को नंबर बनाने का प्रयास करूँगी और आपके बिस्वास पर खरी उतरूँगी और एक और संकर्ब जती हूँ कि कभी भी पास साल में आपकी बहन को किसी भी तरह का कोई भी इस तरह का बहार नहीं होगा जो आपको ये गलती लगे कि हमने गलती करी मालती राय को चुनकर ये मैं बिस्वास देती हूँ कि आप पूरी तरह से इमान दारी से मेरा साथ देंगे भारती जनता पार्टी का साथ देंगे और पूरे पास साल तक में आपका साथ दूँगी नामांकम दाखिल करने से पहले रेली निकाली गई जिसमें बड़ी संख्या में कादिकत्तावनी जोश दिखाया भोपाल से समाथ आता अदेल खान की रिपोर्ट ऐसे ही खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्स्राइब करना ना भूले झाल